तो राष्ट्र के विकास में अगर कोई बड़ा अवरोध निर्माण करने का आज की दिशा में अगर कोई काम कर रहा है तो वो लोग हैं जो आरक्षण के विरोधी है। जब रिजर्वेशन का बैकलॉग है, एस सी एस टी का, ओबीसी के रिजर्वेशन का बैकलॉग है, तो वहां ओवर रिप्रेजेंटेशन का सवाल आता कहां से? भारत में रिजर्वेशन की वजह से कास्टिज्म नहीं, कास्टिज्म की वजह से रिजर्वेशन। जजेस को अपनी हद में और अपने दिए हुए संवैधानिक जिम्मेदारी के अंदर रहकर काम करने की जरूरत है। दो दिन पहले की बात है, अपने मीडिया में इसमें देखा होगा, प्रधानमंत्री बैठे, चीफ जस्टिस बैठे हुए हैं और इस देश के supreme court को 75 साल पूरे हुए, उसका भी एक कार्यक्रम जो है राष्ट्रीय स्तर पर किया जा रहा है और प्रधानमंत्री सीजेआई की तारीफ कर रहे हैं, सीजेआई प्रधानमंत्री की तारीफ कर रहे हैं। मीडिया हमें बता रहा है कि जो रिबन नरेंद्र modi ने नीचे डालने की बजाय अपने जेब में रखी, इतनी छोटी-छोटी बातें जो है हमें बताई जा रही है। 75 साल हो गए इस देश में कॉन्स्टिट्यूशन और supreme court की प्रक्रिया शुरू होकर, मगर इन 75 सालों की जब ये सारी प्रक्रिया चल रही थी, ना प्रधानमंत्री के द्वारा इसके बारे में कोई बात हुई, ना सीजेआई के द्वारा, और वहां ये चर्चा ही नहीं हुई कि भाई ये क्या हो रहा। जब संविधान लिखा गया तो इस संविधान लिखते समय एक गारंटी लोगों को दी गई थी कि ये राष्ट्र ऐसा राष्ट्र बनाया जाएगा जहां समता, बंधुता, न्याय, स्वतंत्रता होगी। एक डिग्निफाइड लाइफ की गारंटी संविधान ने भारत के नागरिकों को दी गई थी और उसे रक्षा करने के लिए supreme court को यह एश्योर करना था। तो क्या 75 सालों में ऐसी कोई बात हुई है supreme court के द्वारा? अगर किसी एक फैसले में, किसी एक मामले में लगातार अगर 75 साल supreme court किसी एक मामले में होस्टाइल है, और ये होस्टिलिटी किसी एक जज की या किसी एक केस की नहीं है, ये पिछले 75 सालों से जितने भी जजमेंट आप उठाकर देख लो, एक मामले में आपको समानता मिलेगी कि पिछले 75 सालों में इस देश की हायर जुडिशरी लगातार एक मामले में निश्चित है, उसकी कभी इसके बारे में ओपिनियन नहीं बदली। वो पहले दिन से, पहला अमेंडमेंट जिस वजह से करना पड़ा, वहां से लेकर 2024 तक उसकी भूमिका एक ही रही है, और वो है रिजर्वेशन के विरोध की। इस देश के supreme court या हाई कोर्ट का जो कैरेक्टर रहा है, जो पहला अमेंडमेंट supreme court के या उस घटना के बाद, हायर जुडिशरी की घटना के बाद करना पड़ा, तो पहले अमेंडमेंट से लेकर आज तक इन 70-75 सालों में जो हॉस्टिलिटी जो supreme court की रही है, वो एक ही मामले में हमें स्पष्ट दिखाई देती है, वो है रिजर्वेशन। और ये मामला ऐसा नहीं कि कोलेजियम आया इस वजह से वो बढ़ गया, नहीं, कोलेजियम नहीं था तब भी supreme court रिजर्वेशन के विरोध में था।
और रिजर्वेशन के मामले में supreme court की कभी भी राय जो है वो बदली नहीं है। पहले दिन से जो उसका कैरेक्टर रहा है वो आज भी कायम है। संविधान निर्माता ये मानते हैं कि आरक्षण राष्ट्र निर्माण की योजना है। इस देश को समृद्ध बनाने में, महासत्ता बनाने में आरक्षण से आए हुए वर्गों का और आरक्षण का बहुत बड़ा रोल रहा हुआ है। ये जो आज भारत जिस ऊंचाइयों पर है, उस ऊंचाइयों पर भारत में लेकर जाने में अगर किसी का सबसे ज्यादा योगदान रहा है तो रिजर्वेशन से जो एडमिनिस्ट्रेशन में जो लोग आए हैं उन लोगों की वजह से ये सारा मामला जो है उस ऊंचाई पर पहुंचा हुआ। तो आरक्षण राष्ट्र निर्माण की योजना है और उस राष्ट्र निर्माण की योजना को संविधान निर्माताओं ने माना कि इस समाज के इस हिस्सों को अगर हम लोग अपनी विकास की प्रक्रिया से, मुख्य धारा से अगर बाहर रखेंगे, ये राष्ट्र के तौर पर कभी खड़ा नहीं हो पाएगा। इसलिए आरक्षण की नीति को लाया गया और ये संविधान सभा में बाकायदा इसे सभी सदस्यों के द्वारा राष्ट्र निर्माण की योजना के तहत स्वीकारा गया। उसके बावजूद भी supreme court, हाई कोर्ट लगातार ये चीजें कर रहा है। तो राष्ट्र के विकास में अगर कोई बड़ा अवरोध निर्माण करने का आज की दिशा में अगर कोई काम कर रहा है तो वो लोग हैं जो आरक्षण के विरोधी है। एक तारीख के जजमेंट में जिन्होंने ये लिखा, चंद्रचूड़ ये पेशवा ब्राह्मण जो रहे हैं, पूना में पेशवाओं का राज था और ये जो चंद्रचूड़ की जो फैमिली है वो पेशवा ब्राह्मणों की फैमिली है। और इन पेशवाओं का राज 1 जनवरी 1818 को भीमा कोरेगांव में वहां जो लड़ाई लड़ी गई थी, उस लड़ाई में बहुजन समाज के लोगों के द्वारा वो पेशवाओं का राज खत्म कर दिया गया था, ब्राह्मण राज खत्म कर दिया गया था। महार सिपाही थे, मातंग जाति के सिपाही थे, क्रिमिनल ट्राइब के, नोमैडिक ट्राइब के लोग थे, बैकवर्ड क्लासेस के लोग थे, मराठा लोग थे। ये सारे बहुजन समाज के लोगों के द्वारा पेशवाओं के राज को खत्म कर दिया गया था। तो जो पेशवाओं का राज, जो ब्राह्मणों का राज था, वो ब्राह्मणों का राज जिन लोगों ने खत्म किया, उसका जो दर्द है अभी भी चंद्रचूड़ और उनके दिमाग में है। ये कोई आसानी से जाने वाला दर्द नहीं है।
उस जजमेंट का मैक्सिमम पोर्शन जो है वो नैरेटेड है और वो सारा का सारा चंद्रचूड़ के द्वारा लिखा गया। फरवरी महीने में ही इसका आर्गुमेंट पूरा हुआ था और हमें उसी समय अंदाजा था कि ये फैसला किस पक्ष में जा रहा है। जजमेंट भी उसी समय आना चाहिए था, मगर जजमेंट जो है वो होल्ड करके रखा गया और लोकसभा के पार्लियामेंट के इलेक्शंस के बाद में ये जजमेंट डिलीवर किया गया। इसका कारण था, अगर लोकसभा के चुनाव से पहले ये जजमेंट दिया गया होता तो लोकसभा के चुनाव में इसकी बहुत उग्र प्रतिक्रिया होती। इसलिए जजमेंट लोकसभा इलेक्शन के बाद, पार्लियामेंट्री इलेक्शंस के बाद लिया गया। साथियों, ये फैसला जुडिशियल मतलब जो है उस जुडिशियल क्राइटेरिया के आधार पर दिया नहीं गया, ये पॉलिटिकल डिसीजन है। और भारत में न्यायपालिका खासतौर पर जो हायर जुडिशरी है ये राजनीति कर रही है। और ये राजनीतिक फैसला क्यों दे रही है? कैटेगराइजेशन की सोच जुडिशरी की है? नहीं है। एस सी एस टी के अंदर कैटेगराइजेशन हो, ये सोच जुडिशरी की नहीं है। ये जो रूलिंग क्लास जो बैठा हुआ है, चाहे कांग्रेस की गवर्नमेंट थी तब कांग्रेस, या आज जो बीजेपी सत्ता में है, ये कांग्रेस और बीजेपी दोनों की कैटेगराइजेशन के समर्थन में नीति रही है। और ये फैसला उस राजनीतिक भूमिका के तहत लिया गया है। बस समस्या ये है कि भारत के राजनीतिक दल ये फैसला ले नहीं सकते थे, क्योंकि नेताओं को चुनाव लड़ना पड़ता है और चुनाव लड़ने के लिए उन्हें लोगों के पास जाना पड़ता है और उन्हीं लोगों से वोट मांगना पड़ता है जिनके अधिकार वो छीनने का काम कर रहे हैं। अगर सीधे-सीधे उनके अधिकारों का विरोध करके उनके पास वोट मांगने के लिए गए तो उनके वोट मिलने वाले नहीं। इसका मतलब यह नहीं कि उनके अधिकारों को मान्यता देना है या उनके अधिकारों को लागू करना है। देश में चुनाव लड़ने वाली पार्टियों के ऊपर हमेशा दबाव है कि उन्हें पॉपुलर डिसीजन लेने पड़ते हैं ताकि लोगों से वोट लिए जाए, खासतौर पर उन लोगों के वोट लिए जाए जिनकी संख्या ज़्यादा है और उन्हीं को कॉन्स्टिट्यूशन में अधिकार भी है, मगर उनके अधिकार देने नहीं है। अगर उसका विरोध करो तो उनकी सत्ता जो मिल है वो नहीं मिलेगी। इसलिए उन्होंने तरीका अपनाया कि जो भी अनपॉपुलर डिसीजन उनके विरोध में करने हैं वो अनपॉपुलर डिसीजन वो पार्लियामेंट के अंदर नहीं करेंगे, उसको वो जुडिशरी के द्वारा लागू करेंगे। कोई भी अनपॉपुलर डिसीजन आज तक आप उठाकर देख लीजिए, वो पार्लियामेंट के अंदर नहीं लिया गया, उसे जानबूझकर जुडिशरी के पास भेजा गया, ताकि कल अगर जुडिशरी ने ये अनपॉपुलर डिसीजन दे भी दिया तो जो राजनीतिक दल है वो ये कहने के लिए आसान होंगे कि भाई हम तो लागू करना चाहते हैं, जुडिशरी जो है वो उसमें टांग अड़ा रही है, जज जो है वो हमें करने देना नहीं चाहते। अब जुडिशरी को समझाओ, अब जजेस को चुनाव लड़ना नहीं है, जजेस को कोई चुनाव लड़ना नहीं है, इसलिए कितना भी अनपॉपुलर डिसीजन, कितना भी संविधान के विरोध में कोई फैसला उन्होंने दिया तो भी उस पर कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। ये सिंपली ये इस एजेंडे पर ये अनपॉपुलर डिसीजन या ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड डिसीजन जो है ये जुडिशरी के द्वारा दिया गया, उसके पीछे का कारण ये जो संगठन और ये जो जागृति इन जातियों के अंदर पैदा हुई है, खास तौर पर जो नेतृत्व करने वाली जो जातियां हैं जिन्होंने ये पूरा आंदोलन पूरे देश भर में खड़ा किया है, बामसेफ इन्हीं जातियों के द्वारा इसी वर्ग से निर्माण हुई है। देश में जितना भी सामाजिक आंदोलन चला है वो उसी बाबा साहब अंबेडकर की विचारधारा के आधार पर खड़ा हुआ है और उसी विचारधारा ने देश भर में ये अस्थिरता पैदा कर दी है। उस अस्थिरता को हटाना ये उनके लिए सबसे बड़ा मुद्दा था। इसलिए बहुत सारे तरीके अपनाए जा रहे थे और उसमें ये तरीका जो है ये supreme court के द्वारा अपनाया गया कि हम लोग कैटेगराइजेशन का मुद्दा जो है इसको कोर्ट के द्वारा लागू करने की कोशिश करें। प्रधानमंत्री को शेड्यूल कास्ट के एमपी मिलने के लिए जाते हैं, फिर प्रधानमंत्री के कहने से कैबिनेट का एक मिनिस्टर आकर ये कहता है कि नहीं नहीं हम बाबा साहब के विचारों पर चलने वाले हैं, हम क्रीमी लेयर लागू नहीं करेंगे। जैसे नितिन मेश्राम जी ने कहा कि ये मामला केवल लीगल बैटल से जुड़ा हुआ नहीं है, क्योंकि जो आर्गुमेंट इस केस में किए गए थे, जो वैलिड आर्गुमेंट थे, उन वैलिड आर्गुमेंट के ऊपर कोई कमेंट हमें उस जजमेंट में पढ़ने को नहीं मिला। आपके सामने अगर कोई बहस होती है तो उस बहस को रिप्लाई करना ये जजेस का काम है कि भाई ये आपने आर्गुमेंट किया था, हम इसे कबूल कर रहे हैं तो उसका कारण देना चाहिए। अगर हम ये इसे डिनाई कर रहे हैं तो डिनाई करने का भी कारण देना जरूरी है। मगर जो वैलिड आर्गुमेंट कोर्ट में किए गए थे उसके ऊपर कोई टीका टिप्पणी जो है किसी भी जज के टिप्पणी में नहीं आई। उसका कारण क्या? क्योंकि ये पहले से ही डिसाइड था कि क्या देना है।
सीजेआई ये कहता है कि एससी होमोजीनियस ग्रुप नहीं है। किस आधार पर कहा, क्या आधार है? 1911 में अंग्रेजों ने शेड्यूल कास्ट या जो अनटचेबल्स है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए सेंसस किया। 1911, 1921, 1931, तीन जनगणना के आधार पर, 30 सालों के रिकॉर्ड के आधार पर ये सारा मामला बना। First India, second India act में इसे एक्सेप्ट कर लिया गया और उसी चीज को संविधान सभा ने भी माना। और आज भी जो जातियां शेड्यूल कास्ट की लिस्ट में चाहे किसी भी स्टेट में शामिल हो, वो सारी की सारी जातियां उस स्टेट में अनटचेबिलिटी की शिकार है और वो उसकी विक्टिम होती है। और उन जातियों के साथ आज भी उसी प्रकार का सामाजिक भेदभाव किया जाता। उसके अंदर एक ही कॉमन क्राइटेरिया रखा गया कि सारी जातियां अनटचेबल्स। फिर भी supreme court के सीजेआई कह रहे कि भाई ये होमोजीनियस ग्रुप नहीं है, स्टेट को अधिकार जो है वो ये कहते हैं कि भाई स्टेट बाइफर्केट करने का काम करे, स्टेट के पास वो मामला लेकर जाने की बात वो कह रहे। जब ये जजमेंट की बात हम लोग पढ़ते, उसको ये करते, तो उसको आधार बनाने के लिए कोई डाटा या कोई ऑथेंटिकेटेड चीज नहीं दी गई। पिछले 70 सालों में रिजर्वेशन को इंप्लीमेंट करने के लिए रिजर्वेशन एक्ट नहीं बनाया गया। जब रिजर्वेशन का बैकलॉग है, एस सी एस टी का, ओबीसी के रिजर्वेशन का बैकलॉग है, तो वहां ओवर रिप्रेजेंटेशन का सवाल आता कहां से? अभी पार्लियामेंट में सरकार को पूछा गया कि पिछले 5 सालों में यूपीएससी की एग्जाम्स के द्वारा कितने आईएएस, आईपीएस और फॉरेस्ट सर्विसेज में अधिकारी चुने गए। अब यूपीएससी की एग्जाम में एससी को 15%, शेड्यूल कास्ट को 7.5%, ओबीसी को 27%, 49.5% reservation यूपीएससी में है। लाखों स्टूडेंट्स उसमें अप्लाई करते, हजारों सिलेक्ट होते, इंटरव्यू तक जाते। और सरकार ने जब ये डाटा पार्लियामेंट फोरम में ये डाटा दिया, ये 2022-23 का आंकड़ा है और ये आंकड़ा पार्लियामेंट का आंकड़ा है, तो क्या supreme court के जजेस ने ये पढ़ा नहीं होगा, उनकी जानकारी में नहीं आया होगा, या उनको उसकी समझ नहीं होगी? ये तो कोई बात नहीं।
आंकड़ा ये कहता है कि एससी 15 परसेंट रिजर्वेशन यूपीएससी में आईएएस आईपीएस के लिए है, मगर पिछले पांच सालों में 7.65% ही आईएएस आईपीएस और आईएफएस मतलब फॉरेस्ट सर्विसेज के लिए सिलेक्शन एससी कैटेगरी में जो हुआ है वो कितना हुआ है? 7.65%, यानी केवल 50%। शेड्यूल ट्राइब का क्या है? शेड्यूल ट्राइब जो है वो 7.5% है और 2018 से लेके 2022 तक का 5 साल का रिकॉर्ड क्या कहता है? केवल 3.8%। ओबीसी 27% है। कितना आईएएस आईपीएस सिलेक्ट किया गया? 15.9%, यानी मोटा मोटी 16%। एससी 15% यूपीएससी से सिलेक्ट होना चाहिए, 7.5% के करीब, मतलब आधा परसेंट, 50% हुआ। ट्राइब का 50% है, ओबीसी 27% है, 16% हुआ। एससी एसटी ओबीसी मिलकर जो सिलेक्शन हुआ है वो 27% के करीब है और 73% जो यूपीएससी की आईएएस और आईपीएस की जो सीटें हैं वो जनरल कैटेगरी के लिए दी गई। ये 2022-23 का डाटा है, जहां एससी एसटी का मैंडेटरी प्रोविजन है रिजर्वेशन का, ओबीसी का मैंडेटरी प्रोविजन है, वहां यूपीएससी की ये हाल है। सारे डिपार्टमेंट के आंकड़े आपके पास अवेलेबल है, अगर नहीं है तो supreme court ऑर्डर निकालकर सारा डाटा जमा कर सकती है। जमा करने के बाद ये आर्गुमेंट दे सकती थी, हाँ ये आंकड़ा हमारे पास है, भाई आप 15% रिजर्वेशन है और आपने 20% ले लिया, आदिवासी 7.5% है, आपकी हिम्मत इतनी हो गई कि आपने 10% ले लिया, ओबीसी 27% है, भाई आप तो 35% हो गए, ओवर रिप्रेजेंट हो गया आपका। तो माना जा सकता था कि भाई आपने कुछ होमवर्क तो कर लिया। क्लासरूम में जब बच्चे को होमवर्क दिया जाता है या टीचर को भी जब पढ़ाना पड़ता है तो पहले खुद होमवर्क करता है। इतना बड़ा फैसला लिखने से पहले जिन्होंने ये फैसला लिखा है, क्या उन्होंने कुछ इसके बारे में डाटा जमा करने का, कुछ होमवर्क करने का काम किया? आप ही not for suitable कह देते हो, एनएफएस कह देते हो, आप ही कहते हो कि भाई इनमें मेरिट नहीं है, और आप ही क्रीमीलेयर की भी बात कहते हो। ओबीसी को क्रीमीलेयर लगाया तो क्रीमीलेयर लगाने की वजह से ओबीसी के रिजर्वेशन के आज हाल ये है कि जो लायक लोग हैं वो रिजर्वेशन के क्राइटेरिया से बाहर हो गए, और जिन जातियों के पास साधन नहीं है उनके पास अवसर का अवसर है मगर साधन नहीं है, उस साधनों के अभाव में उस अवसर का उपयोग करने लायक नहीं रहे।
और ये जस्टिस रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट में ये बात आंकड़ों के साथ सामने आई है कि क्रीमीलेयर की वजह से ओबीसी के रिजर्वेशन की क्या स्थिति बनी है। फिर भी supreme court creamy layer की बात कह रहा है कि क्रीमीलेयर लागू होना चाहिए। ये सारा मामला जो साथियों है, ये डाटा ना होना, बगैर डाटा के आप ये कहना कि किसी का रिजर्वेशन कितना है, आप कैसे तय करोगे? जब करिया मुंडा कमेटी बनी थी तो पार्लियामेंट्री कमेटी थी करिया मुंडा, जो जुडिशरी में रिप्रेजेंटेशन के लिए बनाई गई थी, तो इसी हाईकोर्ट और supreme court को जब पार्लियामेंट्री कमेटी ने डाटा मांगा था तो यही ऑनरेबल जजेस थे जिन्होंने कमेटी को यह कहा कि हमारे पास ऐसा कोई डाटा नहीं है। भाई जब आपके गिरेबान को टटोलने की बारी आई, जब पार्लियामेंट्री कमेटी ने आपको आपके आंकड़े मांगे, तब तो आपने कहा कि हमारे पास कोई आंकड़ा नहीं है। तब आपने ये मुद्दा क्यों नहीं उठाया कि भाई एस सी एस टी का ना लोअर जुडिशरी में रिप्रेजेंटेशन है, हायर जुडिशरी का तो मामला है ही नहीं। पिछले पांच सालों में कितने हाईकोर्ट के जजेस शेड्यूल कास्ट के बने? 21। आदिवासियों के कितने जज हाईकोर्ट के बने पांच सालों में, छह सालों में? 13। ओबीसी बावन परसेंट की आबादी है, हाईकोर्ट के कितने जजेस बने? 79। बैकवर्ड क्लासेस के 79 जजेस, शेड्यूल कास्ट के 21, ट्राइब के 13, और बाकी बचा हुआ जो 80 परसेंट जो हाईकोर्ट के जजेस जो कोलेजियम के द्वारा पांच सालों में, छह सालों में चुने गए, 80 परसेंट हाईकोर्ट के जजेस अपर कास्ट चुने गए। ये लेटरल एंट्री हमें वहां दिखाई देती है, मगर कोलेजियम के द्वारा जो जजेस पिछले 30 सालों से जो चुने जा रहे हैं वो क्या है? ये जो कोलेजियम है, इसी कोलेजियम के माध्यम से बगैर किसी प्रक्रिया के जजेस supreme court में, हाई कोर्ट में आ रहे हैं। 80 परसेंट हाई कोर्ट के जजेस जो है ये पिछले पांच सालों में अपर कास्ट से चुने गए। उसके लिए क्या क्राइटेरिया आपने लगाया, क्या योग्यता आपने लगाई? वहां अपर कास्ट का आदमी हाई कोर्ट का जज बनने के लिए वहां आप ये नहीं कहते कि ये सुटेबल नहीं है। क्यों है साथियों ये जजमेंट का अगर आप थोड़ा भी समझ लो तो मोटा मोटी दो तीन बातें मैं कहना चाहूंगा, क्योंकि काफी सारी बातें इस जजमेंट के ऊपर बोलने लायक है। पहला मुद्दा कि इस देश में जब भी रिजर्वेशन की चर्चा होती है तो इस देश में कास्टिज्म की चर्चा होती है।
भारत में रिजर्वेशन की वजह से कास्टिज्म नहीं, कास्टिज्म की वजह से रिजर्वेशन है। और जब भी भारत में आरक्षण की चर्चा होगी तो जाति की चर्चा होगी, जातिवाद की चर्चा होगी, जाति अत्याचार की चर्चा होगी। जातिवाद और जाति अत्याचार ऊंचे जाति के लोगों के द्वारा होता है, वो जातिवाद ऊंचे जाति के लोगों के द्वारा किया जाता है। कास्ट डिस्क्रिमिनेशन ऊंचे जाति के लोग करते, जो जाति के शिकार लोग हैं वो जातिवाद नहीं कर सकते, वो तो जाति के शिकार है। और जब जातिवाद की चर्चा होती है, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन की चर्चा होती, तो उससे ऊंचे जाति के जो वर्ग के लोग हैं, सवर्ण लोग हैं, ब्राह्मण लोग हैं, उनके ऊपर इसका आरोप जाता है कि भाई इन्होंने पूर्व में शोषण किया था, ये जाति व्यवस्था के निर्माता है, और आज भी संविधान लागू होने के बाद में भी इस जाति को ये खत्म करना नहीं चाहते। तो इस सवाल उनको कटघरे में खड़ा करता है, उन्हें अपराधी बनाता है। उनके पुरखों ने जो सारी गुलामी की व्यवस्था कायम की थी, उसको आज भी उनको वो सारी चीजें सामने आती। इसलिए शुरू से संविधान सभा की प्रक्रिया से उठाकर आप देख लीजिए, एक बहस चली थी जो अभी भी इस जजमेंट में है कि बैकवर्डनेस का सोल क्राइटेरिया किसे माना जाए। कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में भी ये बड़ा बहस का मुद्दा था और कांग्रेस के लोगों की ये सोच थी, संविधान सभा के ऊंचे जाति के लोगों की ये सोच थी कि जाति को पिछड़ेपन का, बैकवर्डनेस का सोल क्राइटेरिया नहीं माना जाना चाहिए। उनका ये आर्गुमेंट था कि गरीबी को बैकवर्डनेस का क्राइटेरिया माना जाए। और शुरू से संविधान सभा से लेके ये स्टैंड ऊंचे जाति के लोगों का रहा है कि जाति नहीं, गरीबी भारत के बैकवर्डनेस का कारण है। और आज जब एस सी एस टी के साथ क्रीमीलेयर लगाने की जो बारी है, उसके पीछे यही साजिश है कि रिजर्वेशन का जो बेस कास्ट डिस्क्रिमिनेशन है, उसे हटाकर उसे गरीबी के साथ जोड़ने का बहुत बड़ा षड्यंत्र है। जब चर्चा गरीबी की होगी, हम भी ईडब्ल्यूएस की जब चर्चा करते हैं तो हम उनके गरीब और हमारे गरीब की तुलना करना शुरू कर देते। जब ईडब्ल्यूएस का डिस्कशन आता है तो क्या होता है, तुलना किस बात की होती है? नहीं, गरीब उनमें भी है, गरीब हम में भी है। हम ये भूल जाते हैं कि हम गरीब जो है वो जाति की वजह से है, और जैसे ही गरीबी का मुद्दा आता है तो तुलना उनके गरीब और हमारे गरीब की हो जाती है। जाति और जाति की जो व्यवस्था है वो पीछे पड़ जाती है। इसलिए किसी भी स्थिति में एस सी एस टी में, क्रीमीलेयर बैकवर्ड क्लासेस में भी नहीं होना चाहिए था। ये बहुत बड़ा गलत फैसला supreme court के द्वारा मंडल कमीशन के समय में दिया गया, उसकी कीमत आज एस सी एस टी के इस फैसले में हमको दिखानी पड़ती। अगर उसी समय उसका पुरजोर विरोध हुआ होता ओबीसी के क्रीमीलेयर का, तो आज ये मामला कई गुना आगे बढ़ गया होता।
इसलिए किसी भी स्थिति में इकोनॉमिक क्राइटेरिया जो है ये हमें एक्सेप्ट नहीं। भारत की समाज व्यवस्था ये वर्ग पर नहीं, जाति पर खड़ी है, और जजेस भी जाति देखकर ही फैसले सुनाती है। इसलिए ये इकोनॉमिक क्राइटेरिया जो है वो किसी भी तरीके से एक्सेप्ट नहीं है। दूसरा बड़ा मुद्दा इसके साथ में कि जब गरीबी की चर्चा होती है तो गरीबी को खत्म करने के लिए आरक्षण की जरूरत नहीं, बिलो पॉवर्टी लाइन का कार्ड दे दो, सरकारी योजना दे दो, आरक्षण की क्या जरूरत है। और जब ईडब्ल्यूएस का गरीब होगा या एससी एसटी का क्रिमिनल होगा तो फिर तो सारे चीजों की प्रक्रिया जो है अलग दिशा में डिस्कशन के लिए चली जाएगी। ये बहुत लंबा मामला भविष्य के लिए शुरू हो जाएगा। इसलिए इन चीजों को साथियों हम लोगों को समझने की जरूरत है कि ये क्यों किया जा रहा है। दूसरा मुद्दा कैटेगराइजेशन को लेकर, तो क्या इस देश के supreme court को संविधान लिखने का अधिकार दिया गया है? नहीं। जजेस अपनी मर्यादाएं लांघने का काम कर रहे हैं। जजेस को अपनी हद में और अपने दिए हुए संवैधानिक जिम्मेदारी के अंदर रहकर काम करने की जरूरत है। यह न्यायपालिका का केवल एनक्रोचमेंट नहीं है, ये पार्लियामेंट के ऊपर केवल एनक्रोचमेंट का मामला नहीं है। न्यायपालिका या ऊंचे जाति के जो जजेस है ये केवल पार्लियामेंट के ऊपर एनक्रोचमेंट नहीं कर रहे, ये केवल विशेष अधिकार या अतिक्रमण का मामला नहीं है। न्यायपालिका अपने जातीय हितों को बचाने के लिए सारी चीजें कर रही है। कि ऊंचे जाति के जो जजेस है, ब्राह्मण जो है, वो अपने जातीय हितों की रक्षा करने के लिए ये सारा कर रहा है। कोलेजियम बनाकर जजेस ने अपने आप को डेमोक्रेसी का जो चेक एंड बैलेंस का जो सिद्धांत है उससे मुक्त कर दिया। यहां प्रधानमंत्री भी जनता चुनती है, यहां के सांसद भी जनता चुनती है, मगर यहां जजेस खुद ही अपने आप को चुनते हैं। और इसी कोलेजियम की वजह से आज न्यायपालिका ने अपने आप को जवाबदेही के दायरे से मुक्त कर दिया है। और जानते हैं इस कॉलेजियम की वजह से क्या हो रहा है? देश भर में आरक्षण को लेकर सारे राज्यों में मामले उठाकर देख लीजिए, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, बिहार, बड़े-बड़े राज्यों के, बंगाल, भारत के 11 राज्यों के मामले, ओबीसी आरक्षण के मामले, एससी एसटी के आरक्षण के मामले हाईकोर्ट और supreme court में पेंडिंग है।
और ये केवल और केवल इन ऊंचे जजे, मतलब सवर्ण जजेस के या उच्च जाति मानसिकता वाले जजेस की वजह से। जब रिजर्वेशन का कोटा बढ़ाने की बारी आती है तो जज कहते हैं आपके पास आंकड़ा नहीं है, आंकड़े नहीं है, इस वजह से नहीं दे रहे। बिहार ने 500 करोड़ खर्चा कर लिए आंकड़े जमा करने के लिए। जाति पूछने की भी कीमत लगानी पड़ती है, 500 करोड़ बिहार को खर्च करने पड़े। जाति सस्ती नहीं है। जाति पूछने के लिए भी कितना खर्चा आया? 500 करोड़। एक सवाल पूछने के लिए कि भाई आपकी जाति क्या है, एक सवाल पूछने के लिए भी 500 करोड़ खर्च करने पड़े, तब जाकर वो आंकड़ा आया। और उस आंकड़ों के आधार पर बिहार विधानसभा ने 65% रिजर्वेशन का बिल पारित किया। दो जजेस ने उसे खारिज कर दिया और कहा कि नहीं, 50% से ऊपर दे नहीं सकते। आंकड़े नहीं थे तब कह रहे थे कि आंकड़े लाओ देंगे, आंकड़े आए तो कह रहे कि नहीं देंगे, 50% से ज्यादा हो रहा है। कोलेजियम क्या कर रहा है? देश में आरक्षण की वजह से पूरे देश भर में जो जातियां अपना वंचित जो जातियां है अपना हक अधिकार मांगना चाहती है, शासन प्रशासन में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करना चाहती है, उन जातियों को उनके जायज अधिकारों से रोका जा रहा है। शिक्षा, नौकरी, आर्थिक उन्नति, मान सम्मान और प्रतिष्ठा और बराबरी का जो अधिकार है, उन अधिकारों से उन जातियों को इन्हीं जजेस की वजह से अवसर से वंचित होना पड़ता है। एक सामाजिक असंतोष इससे पूरे देश भर में निर्माण हो रहा है। मणिपुर में जो आग लगी, ये मणिपुर में लगी हुई आग भी इन्हीं जजेस के नालायकी का सबूत है। साल भर मणिपुर में जो हिंसा हुई, वह हिंसा हाईकोर्ट के जजेस ने जो काम किया उसकी वजह से हुआ। आदिवासियों की लिस्ट अमेंडमेंट करने का काम हाईकोर्ट ने किया, ये काम उनका नहीं है, उसकी कीमत पूरी एक स्टेट को चुकानी पड़ी। और आज देश भर में ये मामला खुद ही सरकार ये कर रही है। देश में अराजकता का माहौल है, सिविल वॉर की दिशा में ये देश ढकेला जा रहा है। और उस स्थिति में देश की जो सर्वोच्च संस्थाएं हैं उनका काम होना चाहिए कि उस अराजकता को खत्म करे, देश की एकता और अखंडता को कायम रखने का काम करे। मगर हम ये देख रहे हैं कि इस देश की न्यायपालिका, इस देश के सवर्ण जजेस खुद ही देश की एकता और अखंडता को खतरा बने हुए हैं और खुद ही वो जजेस इस देश के अंदर की जो अराजकता है उसमें आग में तेल डालने का काम कर रहे हैं।
तो ये जो देश भर में जो अराजकता फैली है, ये फैली हुई अराजकता केवल किसी राजनीतिक दल की एक हिस्से का मामला नहीं है, इसमें बराबरी का योगदान जुडिशरी का है। मिलकर ये सारी चीजें चल रही है, इसलिए कोई किसी के ऊपर बात नहीं कर रहा। इसलिए साथियों, ये जो फैसले आए हैं, इन फैसलों को हम लोगों को गंभीरता से लेने की जरूरत है। ये मामला केवल लीगल बैटल तक सीमित नहीं रहेगा, सड़क और संसद दोनों स्तर पर इसकी लड़ाई लड़ने की जरूरत पड़ेगी। बीजेपी के रिजर्व सीटों से आए हुए एमपीओ की संख्या 40% है। 53 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बीजेपी के रिजर्व कोटे से चुनकर गए। 30% के करीब एमपीज कांग्रेस से चुनकर गए हुए हैं। 30% से करीब रिजर्व कैटेगरी के एमपी कांग्रेस से चुनकर गए, बाकी रीजनल पार्टियां या उच्च जाति की पार्टियों से चुनकर गए। पर हालत क्या है आज? चाहे बीजेपी हो या कांग्रेस हो, कैटेगराइजेशन के समर्थन में जो पार्टियां 2024 के लोकसभा के चुनाव में हाथ में संविधान लेकर बचाने की बात कह रहे थे, उन्हीं पार्टियों के राज्य सरकारों ने कहा कि सबसे पहले हम इसे लागू करेंगे। तो जो लोग कह रहे थे कि संविधान खतरे में है, उस समय भी हम ये बार-बार कह रहे हैं कि संविधान को खतरा राजनीतिक दलों से कम है, संविधान को खतरा हाईकोर्ट और supreme court से ज्यादा है। अगर संविधान को बचाना भी है तो जहां से ज्यादा खतरा पैदा होता है वो हाईकोर्ट और सुप्रीम के ऊपर बैल-, बैलेंस लगाने की जरूरत है। वहां से कोलेजियम खत्म कर दो, बहुत सारी चीजों की समस्या समाप्त हो जाएगी।